नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उपेंद्र कुमार और मैं आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel learning up classes पर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं air force X Y group expected cut off, जो कि आपका जो एग्जाम हुआ है जो कि 24 से चालू हुआ था और 31 जुलाई को ख़त्म हो चुका है। तो उसके हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर बात करने वाले हैं और इसमें हम रिजल्ट डेट पर भी बात करने वाले हैं कि जो रिजल्ट डेट है वो कब आने वाला है और आपकी अगर कितने नंबर हैं तो आप फेज़ टू की तैयारी शुरू कर सकते हैं और नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा और इसके जो मार्क्स जाएंगे, जो कट ऑफ मार्क्स होंगे वो क्या-क्या होंगे। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि रिजल्ट डेट की जो बात की जाए तो आपकी जो, जो रिजल्ट है वो आपका 10 अगस्त को आ जाएगा, क्योंकि 10 अगस्त को नोटिफिकेशन में दिया हुआ है कि आपके जो फेज़ टू के जो कॉल लेटर हैं वो आ जाएंगे। तो जो कॉल लेटर आते हैं वो रिजल्ट वाले ही दिन, रिजल्ट के साथ साथ ही आते हैं। तो अब बात की जाए कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं, तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी नॉर्मलाइजेशन नहीं होने वाला है, किसी को भी कोई भी नॉर्मलाइजेशन नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं कि अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो कितनी रहने वाली है, एक्स ग्रुप की कितनी रहने वाली है और वाई ग्रुप की कितने रहने वाली है। कट ऑफ की बात की जाए तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि वाई ग्रुप की, कि आपकी जो वाई ग्रुप की जो कट ऑफ है वो कितने रहने वाली है। तो यहाँ पर जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो इंग्लिश का लेवल था वो सही था, लेकिन जो रागा का जो लेवल था वो काफ़ी हाई था। फिर भी काफ़ी लोग कह रहे हैं कि 40 से ऊपर जाएगी। तो भाई दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ चाहता हूँ कि सन 2017 से पहले जो एग्ज़ाम होते थे वो आपके ऑफलाइन होते थे, लेकिन जैसे ही सन 2017 में पहली बार ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ तो उस टाइम पर नेगेटिव मार्किंग नहीं थी। तो उस टाइम पर जो कट ऑफ गई थी वो 38 गई थी। कितनी गई थी दोस्तों? 38। कितने मार्क्स? 38 पर। नेगेटिव नहीं थी, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, तब भी कितनी गई थी? 38। यानी कि अब नेगेटिव मार्किंग भी है तो 38 से ऊपर तो दोस्तों कभी नहीं जाएगी। तो इसकी अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात की जाए कि आपको ये कितनी रहने वाली है, तो इसकी जो आपको वाई ग्रुप की जो कट ऑफ है वो जो रहने वाली है वो रहने वाली है आपकी 32 से लेकर कितने, 32 से लेकर 36 तक। कितने तक? 36 तक। यानी एक दो नंबर का जो है आगे पीछे हो सकता है, लेकिन ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इससे आगे नहीं जा सकती है। लेकिन अब बात की जाए कि अगर आपकी जो एग्जाम वो है एक्स ग्रुप की, एक्स ग्रुप की कितनी रहेगी कट ऑफ, तो अब बात करेंगे एक्स ग्रुप की।
आपकी जो एक्स ग्रुप की जो कट ऑफ है वो रहने वाली है। दोस्तों यहाँ पर जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें काफ़ी सारे जो फिजिक्स थी, मैथ थी, वो काफ़ी टफ थी, लेकिन इंग्लिश का जो लेवल रहा है इस बार एग्ज़ाम में वो सही रहा है। तो इसकी जो अब कट ऑफ की बात की जाए तो इसकी जो कट ऑफ रहने वाली है वो रहने वाली है चौंतीस से लेके अड़तीस तक। कितने तक? चौंतीस से लेके अड़तीस मार्क्स तक। कितने तक? चौंतीस से लेके अड़तीस मार्क्स तक। इससे अधिक नहीं जा सकती है, क्योंकि पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था तो उसमें कट ऑफ क्या था कि वो काफ़ी कम गया, वो अधिक गया था, लेकिन उससे पहले जो एग्ज़ाम था उसमें काफ़ी कम गया था। तो इस बार जो आपकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो चौंतीस से लेकर अड़तीस रहने वाली है। अगर आपको हमारे आंकड़े सही लगते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में यस लिखकर कमेंट कीजिए। अगर आपको ऐसा नहीं लग सकता, नहीं लगता है कि इतनी कट ऑफ नहीं रहने वाली है तो आप अपना अंदाज़ा भी हमारे कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं कि सर इतनी कट ऑफ नहीं रहने वाली है, इससे थोड़ी ज़्यादा या कम है, तो आप उसको कट ऑफ को लिख सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।